Growler exhaust इसमें लग गया है, मैट ब्लैक रैपिंग करी है साथ में इसके ऊपर, और बहुत ही बेहतरीन लुक दे रहा है फ्रंट जो इसका टायर लग गया है। Once again welcome to Sans Classic Part, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर आपके अपने फेवरेट स्टोर पर। मैं हूं आपका होस्ट संदीप। और दोस्तों, अगर आप राइड करते हैं एक interceptor और आपका चॉइस है, आपका शौक है यार नहीं थोड़ा सा कस्टमाइज़ करना है, थोड़ी हमारी हाइट शॉर्ट है क्योंकि थोड़ी सी इसकी बाइक की हाइट ज़्यादा लगती है, फैट Tyres आपको चाहिए, उसमें ग्राउंड क्लियरेंस का इशू आता है, क्लच हार्ड लगता है, थोड़ा सा लुक को एनहेंस करना है और बजट के अंदर करना है, और ख़ास बात हम खुद घर पे भी ये चीज़ कर सके, ये भी एक ऑप्शन है। तो ये है वो बाइक, इन सभी सवालों को वो जगह देगी आपको जवाब, और हम आपको दिखाएंगे ये काम हमने कैसे किया है और अगर आप आपको ये कर, खुद करना चाहें तो वो कैसे कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं वीडियो में क्या क्या हमने इंस्टॉल किया है और क्या क्या ऐसी चीज़ें हैं जो हमने इसमें लगाई हैं और जो आपकी राइड को एनहेंस करेंगी। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट और देखते हैं इस बाइक में हमने क्या क्या लगाया है। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं इस बाइक की सबसे बड़ी जो हाईलाइट है वो है इसके अंदर जो व्हील्स और टायर्स जो लगे हैं। जी हाँ दोस्तों, इसके अंदर लग गए हैं कस्टमाइज्ड पंद्रह इंच के व्हील्स, जिसमें हमने यूज़ किया है फिफ्टीन इंचज़ का रिम फ्रंट और रियर में, और इस बाइक का ओरिजिनल जो interceptor के हब हैं वो यूज़ किए हैं। स्पोक कस्टमाइज्ड है, व्हील्स कस्टमाइज है, जो रिम है वो कस्टमाइज है। साथ ही इसके आगे लग गया है Fat Tyres, जो फ्रंट में लगा है वन थर्टी क्रॉस सेक्शन का टायर, बहुत ही बेहतरीन लुक दे रहा है। ओरिजिनल मड गार्ड का जो मड फ्लैप होता है पीछे का, उसको हमने हटा दिया है, जिसकी वजह से बोल्ड और बहुत ही बेहतरीन लुक दे रहा है फ्रंट जो इसका टायर लग गया है। इसी तरह से रियर जो है टायर जो हमने लगाया है वो हमने लगा दिया है वन फोर्टी क्रॉस सेक्शन का टायर। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही बढ़िया फिटिंग, बहुत बढ़िया डिज़ाइन लगता है। रैलको का ये पैटर्न जो आता है स्पीड ब्लास्टर डायरेक्ट फिट हो जाता है, कोई छेड़छाड़ नहीं की गई है इस बाइक के साथ। मतलब एक एक पार्ट इसका जेन्युइन फिट हुआ है साथ में और डायरेक्ट फिट हो जाता है, कोई परेशानी नहीं आती है, कोई इशू नहीं आता है। और साथ ही आप देख रहे हैं यहाँ पे लग गए स्टेनलेस स्टील के एग्जॉस्ट, और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि अब लगाई है यहाँ पे हमने जो you frame है उसको कर दिया है कस्टमाइज, टेल लाइट कर दिया चेंज, फेंडर को बना दिया है कुछ यूनिक, क्योंकि पीछे से इसका जो टेल टाइडी थी उसको हमने हटा दिया है, कट कटिंग कुछ नहीं किया है। यहाँ पे you frame को कट किया है, सीट को कस्टमाइज़ किया है, और you frame को इस तरीके से कस्टमाइज़ किया गया है कि इसमें बैकरेस्ट अभी आज भी ओरिजिनल लग सकता है, यानी इस तरीके से उसको काट के दोबारा फिट किया गया है कि बैकरेस्ट ओरिजिनल दोबारा लग जाए। और आप देख रहे हैं यहाँ पे टैंक को कर दिया हमने, यहाँ पे मैट ब्लैक रैपिंग करी है, साथ में इसके ऊपर ओरिजिनल जो किट आती है स्टिकर्स की रॉयल एनफील्ड की तरफ से वो हमने ली थी स्टिकर्स की। और साथ में यहाँ पे आप देख रहे हैं जो इसकी आ, वो जो लगाई है, जो बॉर्डर्स जो लगाया है, यानी जो पिन स्ट्राइपिंग जो होती है बाइक के अंदर, उसके हिसाब से यहाँ पे स्टिकर के साथ साथ वो किया गया है काम। और गोल्डन कलर के स्टिकर्स हैं, गोल्डन कलर की यहाँ पे स्ट्राइपिंग दी हुई है, बहुत बेहतरीन लगती हैं। silencer की बात कर रहा था, स्टेनलेस स्टील का इसमें silencer लग गया है, ग्राउलर एग्जॉस्ट इसमें लग गया है, अपनी चॉइस से अलग अलग एग्जॉस्ट आप ले सकते हैं, बहुत बढ़िया साउंड है। और इसके साथ ही आप देख रहे हैं यहाँ पे लग गया है Footrest, जो प्रोटेक्ट करता है एग्जॉस्ट को भी, और अगर एग्जॉस्ट हीट होता है तो आपके जूतों को भी प्रोटेक्ट करता है और लॉन्ग राइड में बहुत बेनिफिट कंफर्टेबल देता है। और यहाँ पे आप you frame देख रहे हैं, जैसा मैंने बताया था।
Backrests यहाँ पे डायरेक्ट लग सकता है, आप देख सकते हैं दोनों फिटिंग्स बैकरेस्ट की यहाँ पे आप विजिबल है। एक के ऊपर हमने इंडिकेटर लगाया है, एक यहाँ पे खाली दिख रही है। आप चाहें तो ओरिजिनल बैकरेस्ट यहाँ पे डायरेक्ट इंस्टॉल हो सकता है। छोटा सा कर दिया है, you frame को हल्का सा हमने उठाया है, सीट को कस्टमाइज़ किया है, इंडिकेटर्स मेटल के लगा दिए हैं जिसके अंदर बल्ब इंस्टॉल होते हैं फ्रंट और रियर दोनों के अंदर। टेल लाइट इसकी कस्टमाइज़ की है, साथ ही यहाँ पे लग गई है Minus Headlight एक सौ पचास वाट यानी एक सौ पचास वाट्स की Minus Headlight जो आती है एक साल की रिप्लेसमेंट वारंटी के साथ, वो हमने यहाँ पे कर दी है इंस्टॉल। और देख सकते हैं इसकी वीडियोस ऑलरेडी हमारे YouTube चैनल पर बहुत सारे अवेलेबल हैं, आप जाके वहाँ पे देख सकते हैं। और यहाँ पे लग गए हैं बार एंड मिरर्स, वही kind of bar and mirrors हैं, रॉयल एनफील्ड की ब्रांडिंग के साथ ये मिरर आते हैं ओरिजिनल। और ये मिरर्स मिल जाते हैं हमारे को, हल्का सा anti glare kind of mirrors होते हैं। अगर किसी को बार एंड मिरर्स ज़्यादा पसंद नहीं है तो टूरिंग जो मिरर्स आते हैं रॉयल एनफील्ड के, वो भी आप यहाँ पे ऑप्ट कर सकते हैं, या अलग अलग तरह के बार एंड मिरर्स क्रोम या ब्लैक में आप इंस्टॉल करवा सकते हैं। और आप यहाँ पे देख रहे हैं कि हाइड्रोलिक क्लच और यहाँ पे लगा दिया गया है, हाइड्रोलिक क्लच और हाइड्रोलिक डिस्क ब्रेक का यहाँ पे सिस्टम ब्रेम्बो की तरफ से जो आता है वो लगा दिया गया है। क्लच को स्मूथ कर देता है, राइड क्वालिटी को बहुत एनहेंस करता है, बहुत इंप्रूव कर देता है। अगर आपका बजट नहीं है हाइड्रोलिक की तरफ जाने का तो एक हमने नई डिवाइस बनाई है जिसका नाम है ईजी क्लच, जो हमने जावा में पिछले काफ़ी साल से हम लोग यूज़ कर रहे हैं और interceptor के लिए भी हम वो बना चुके हैं। आप आइए, अगर हाइड्रोलिक ऑप्ट करना चाहते हैं तो एक बार ईजी क्लच को ज़रूर ट्राई कीजिए।
तो दोस्तों कैसी लगी ये बाइक और कैसा लगा आपको आज का ये वीडियो, कमेंट सेक्शन खुला है, हमें कमेंट करके बताइएगा ज़रूर। और कोई भी क्वेरी हो वो भी आप ज़रूर हमसे पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में, या फिर व्हाट्सएप नंबर हमारा दिया गया है वहाँ पे भी आप हमसे कनेक्ट कनेक्ट कर सकते हैं। और आने वाले दिनों में और आप इसमें क्या क्या और चीज़ें देखना चाहते हैं क्या जो इसमें नहीं है और क्या क्या कर सकते हैं, कोई सवाल है आप वो भी पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में जाकर, या फिर हमारा व्हाट्सएप नंबर दिया गया है नीचे आप देख सकते हैं, हमें व्हाट्सएप नंबर पे हमारे कनेक्ट कीजिए। या फिर हमारी जो वेबसाइट है, अगर आप interceptor के लिए अलग अलग एसेसरीज खरीदना चाहते हैं तो हमारी वेबसाइट है W W W dot Sans Classic Parts dot com पर जाकर आप वो सभी प्रोडक्ट्स अपनी interceptor के लिए चेकआउट कर सकते हैं। और पैन इंडिया डिलीवरी हमारे यहाँ पे अवेलेबल है, आप कहीं से भी बैठ के इंडिया में वो प्रोडक्ट ऑर्डर कर सकते हैं, अपनी बाइक में इंस्टॉल करवा सकते हैं। या फिर हमारा स्टोर है Sans Motoshop, Karol Bagh, Naiwala, building number बारह सौ तेईस, बैंक स्ट्रीट, गली नंबर पाँच, आप वहाँ पे आइए, ये सभी प्रोडक्ट्स कस्टमाइज़ करवाइए या फिर अपनी बाइक पे इंस्टॉल करवा सकते हैं। और ख़ास बात, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, ताकि आने वाले दिनों में ऐसे ही मॉडिफिकेशंस के वीडियो और ऐसे ही यूनिक प्रोडक्ट जैसे हमने आपको दिखाया आज इजी क्लच, हम आपके लिए लेके आते रहेंगे और आप उन वीडियोस को मिस ना करें। तो कर दीजिए वीडियो को आ, कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि जो लोग भी आपके आस पड़ोस में आपके दोस्त interceptor राइड कर रहे हैं या interceptor लेने का प्लान कर रहे हैं तो उनके साथ ये वीडियो कर दीजिए शेयर। जाते जाते बस एक ही बात कहना चाहूँगा, जुड़े रहें, बने रहें, देखते रहें आपके अपने favourite store Sans Classic Parts को।